नौरात्री के पावन पर्व पर हम है मा पीतामवरा पीट बंगला बुखी के सानिध्य में मा तंत्र की अधिश्ठात्री देवी है, मा सत्रुनाशनी है, कृपाकारुनी है अपने भक्तों के लिए विजैदाईनी, वरदाईनी है मा आईए बात करते हैं पीठा दिश्वर आचारे सिरी अतुल्यनाची से अच्छल ये धर्ती का मतलब दिल्ली का बाईयो कोण है तो अच्छल तो प्रवेश द्वार यही है दिल्ली में जब प्रवेश करते थे तो पानीपत से दिल्ली का ये रास्ता होता था जब मैं यहां आया तो ये जगे मुझे कुछ ऐसी आनवब हुई आदवध महसुस होई और यहां लोगों में एक किवदंती थी कि ये दैतुगू शुक्रचार की भूमी है इस तरह की चर्चाएं थी अचानक जब यहां आया तो कुछ ऐसा कुछ अदवध हुआ कि मैं जिस सिला पर बैठा जिस पत्थर जो पड़ा हुआ तो जहां बैठा पर जल था पानी है तो जब भी दीवाले खड़ी करें दीवाले गिरपड़ें छट डालें तो छट गिरपड़ें बहुत परिश्यम हुआ पैसा भी भवट खर्च हुआ शिश्यों का भी परिश्यम बहुत लगा बहुत सारा कष्ट के बाद जाकर यह मंदिर निरवान हु यही सबसे बड़ा नुभव है परन्तु अब यहां ओदेश जो है देश का कल्यानी है पर्थम तो पर्थम तो ओदेश जो है कल्यानी है और लोग सत्रू से पीड़ित हूं कर्ज से पीड़ित हूं या रोग से पीड़ित हूं उनके समाधान है तो यहां मैंने इस आसरम को इ बनाई और की एक्चुल यही उद्देश्य था या कहें कि भगवती ने श्वेम जागरित होकर यह स्थान बनमा लिया यह भी सम्भव है एक्चुल इस बात को इस तरह समझ लें कि जब भगवती ने यह कहा मैं एक हूँ बहुत हो जाओं तो संपुन सामराज देवी की एक्षा से ही स्थापित हुआ सरश्टी का ओदेवी देवी की एक्षा से हुआ वतपत्ती भी देवी की एक्षा से हुई और बगला मुखी इस्थर बिद्या है इस्थमन बिद्या है अगर हम सास्त्रों को ठीक से पढ़ें तो यह पता लगता है कि गर्व धारण जो होता है वो भगवत्ती के एक्षा से होता है तो संघार वतपति और गर्व यह तीन विवस्ता है जो तिर्कोन की तीन रेखा हैं जहां ब्रह्मा विष्णु महेस मौजूद हैं यह तीनों विवस्ता है जो है अपने आप में अवस्तित हैं और जैसे वक्त भगवती राज राजिश्वरी की लोग साधना कर लेते हैं से जुड़ना श्टार्ट हो जाता है यह इस पश्ट देखा गया है चुनाव में जीतने वाले लोग यहां बहुत आते हैं और यग्ध देवी का होता है तो शत्रुपक्ष को परास्त करके वो बिजय हो जाते हैं यह अनुबव है देखिए देवी देखिए मनुश्य की तीन मूल समश्या है सत्रु रोग और कर्ज और गरस्त तो सबसे ज़्यादा पीड़ित हैं समश्या से सत्रु से भी पीड़ित हो जाते हैं और रोग से भी गरस्त हो जाते हैं और कर्ज भी तीनों ही इस समश्याओं का निदान ही वगला मुखी है आप समझ लीजे कि लॉम रूप में भगवती राजराजश्वरी है और लॉम रूप में यही देवी जो राजराजश्वरी है वही वगला मुखी है यह इस्तमन करने वाली है तो यहां गरस्त लोग धन की प्राप्ति हेतु यहां आएं यहां यग कराएं शत्रू का समन हो रोग का शमन हो कर्ज से मुक्तिर हेतु भगवती बगला मुखी की उपासना पूजा प्रयोग यह विशेश है और खासकर गरस्तों के लिए विशेश सोच जिस्तान है जहां लोग आकर खासकर गरस्त ही सबस्यादर सुक पाते हैं आपे आप इस खबर के बारे में क्या सोचते हैं हमें कमेंट सेक्षन में बताएं साथ ही ब्रह्मास्र न्यूस को सब्सक्राइब और शेयर भी जरूर करें